असलाम लेकुम डियर स्टूडेंट्स कैसे हम सब लोग आज हमारा टॉपिक है मेकैनिक्स में एंगुलर मोमेंटम फॉरा रिजिड बॉड़ी बच्चो इससे पिछले लेक्चर में हमने एंगुलर मोमेंटम पढ़ा है ऑफा सिंगल पार्टिकल उसकी बाद हमने पढ़ा है अभी हम पढ़ने जा रहे हैं एंगुलर मोमेंटम फा रिजिड बॉड़ी तो पिछले लेक्चर देखना जरूरी है अगर आप इस लेक्चर को समझना चाहते हैं बचो इससे पीछे भी हमने एंगुलर मोमेंटम फा सिस्टम फार्टिकल पढ़ा है और रिजिड बॉड़ जो है वो भी एक सिस्टम फार्टिकल होता है रिजिड बॉड़ी में भी बहुत सारे पार्टिकल होते हैं वो भी एक सिस्टम फार्टिकल होता है तो सिस्टम फार्टिकल और रिजिड बॉड़ी फिर दोनों में फरक क्या हुआ इससे पीछे जो हमने सिस्टम फार्टिकल पढ़ा था बच्वो वो diformς इस्टमः था यहने कि ऐसा सिस्टम जिसमें दो पार्टिकल्स के दर्मयान displacement यह distance fixed नहीं होता और अभी जो हम पढ़ने जा रहे हैं इसमें दो पार्टिकल्स के दर्मयान जो distance होता है वो fixed होता है तो rigid body में एक एक form system होता है जिसमें दो particles के तरम्यान fixed distance होता है जबकि D form system में दो particle के तरम्यान distance fixed नहीं होता तो अभी हम rigid body ले रहे हैं और example के तोर पर यह हमने एक solid disc ली है बच्चों यह solid disc जो है यह इस तरह से इस तरह से rotate कर रही है और इसका जो axis of rotation है यह z axis में है यानि के disc हमारी पड़ी है x y plane में और इसका axis of rotation क्या है z axis है आप यह समझ सकते है कि इस तरह से disc पड़ी हुई है ठीक है जी और इस तरह से rotate कर रही है और यह उसका axis of rotation है बच्चों अब disc जो है यह बहुत सारे particle से मिलकर बनी है ऐसा ही एक particle हमने यहाँ पर select कर लिया है इस particle का जो distance है जो position vector है हमारे fixed origin से बच्चों वो है r i इसका mass है mi और इसकी जो velocity है वो है v i चुंकि अगर आप एक single particle की बात करें तो single particle जब move करता है तो वो एक circular path में move करता है तो circular path में move करते हुए उसकी जो velocity होती है वो हमेशा tangent to the circle होती है ठीके बच्चों तो ऐसे बहुत सारे particles मिलकर यह region body बना रहे हैं अब हम क्या करते हैं हम बारी बारी इन सारे particles का अलग अलग से angular momentum निकालते हैं और end पे उसको जमा कर लेंगे तो हमारे पास आजाएगा total angular momentum तो बच्चों angular momentum की definition हमने पीछे पड़ी है angular momentum बराबर होता है m v r और sine theta अगर 90 हो theta तो फिर यह जो magnitude है angular momentum का maximum वो आता है l is equal to m v r यह हमारे पास actual relation था l is equal to m v r sine of theta तो यहाँ पर अगर आप देखें तो velocity जो है वो tangent to the circle है और यह r है तो r और v के दरम्यान angle 90 है angle 90 है तो sine 91 होगा तो इसका magnitude आजाएगा m v r अगर हम एक particle की बात करें तो उसका angular momentum होगा l 1 mass होगा उसका m 1 और यह r उसका r 1 होगा अगर हम यहाँ पर v को put कर ले अगर हम v को put कर ले बच्चो r omega ठीक है यहाँ पर तो यह l हमारे पस बन जाएगा m v की जगा आजाएगा r omega और यह वला r तो यह हो जाएगा m r square omega तो l 1 आजाएगा m 1 r 1 square और omega बच्चो यह जो जितने भी particles हम यहाँ पर बना रहे हैं जिसरा हमने यहाँ पर एक particle बनाया है इस तरह एक particle यहाँ भी हो सकता है हर particle का position vector है यह distance है from center of center of mass of the rigid body यह दूसरे लफजों में हर particle का जो distance है इस o से origin से वो different है इसलिए सब का r different है सब का mass भी different है m भी different है लेकिन सारे के सारे सारे के सारे particles एक ही rigid body की उपर है ठीक है जिस सरा आप एक्जामपल ले सकते हैं कि ये पैन एक rigid body है ठीक है और ये इसका fixed origin है अब origin से जो particle यहाँ पे है उसका distance और है जो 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 यहाँ पे है उसका distance और है लेकिन जब ये rigid body depend करती है आपका center से distance कितना है लेकिन सब की angular velocity सब की rotation की velocity क्या होगी सेम होगी क्योंकि सारे के सारे a की rigid body की उपर है इसलिए सब की angular velocity सेम होगी तो angular velocity के साथ हमें one two लिखने की जरूरत नहीं होगी बचों इसी तरह से अगर हम दूसरे particle की बात करें उसका L2 होगा angular momentum तो ये बन जाएगा M2 R2 square omega and up to so on अगर हम सबसे आखरी वाले particle की बात करें तो ये होगा MN Rn square omega अगर हमने total angular momentum निकालना हो तो ये सारे angular momentum ग्या कर लेंगे add कर लेंगे तो total angular momentum आएगा L1 plus L2 plus L3 up to so on Ln तो बचो इसमें values पुट कर देंगे M1 R1 square omega plus M2 R2 square omega and up to so on MN Rn square omega बचो इन सब में omega common आ रहा है तो हमारे पास L बराबर आजाएगा omega common निकालने तो हमारे पास आ जाएगा M1 R1 square plus M2 R2 square and plus up to so on MN Rn square बचो अब हम क्या करते हैं इसको हम लिख लेते हैं submission की सकल में submission I से 1 तक MIRI square is equal to L बचो हमने पढ़ा हुआ है कि हमारा जो moment of inertia होता है यह पिछले लेक्चर्स में हमने पढ़ा है हमारा moment of inertia जो होता है यह बराबर होता है M R square के और अगर हमारे पास यहां submission हो MIRI square 1 से N तक तो यह हमारे पास होगा total moment of inertia पूरी rigid body का तो बचो यह क्या है total moment of inertia of whole rigid body तो यहां पर हम लिख सकते हैं L is equal to omega और यह total moment of inertia तो बचो L हमारे पास आगया omega I यह हम इसको लिख सकते हैं L is equal to I omega तो बचो यह है हमारा angular momentum of a rigid body यह हमारा angular momentum of a rigid body है और आप देख रहे हैं कि I और omega moment of inertia और angular velocity का product है अगर इस equation के साथ हम linear motion की equation लिख लें तो linear motion में बचो हमारे पास होता है P is equal to MV और L is equal to I omega बचो linear motion में हमारे पास जो velocity होती है वो V होती है और angular motion में velocity omega होती है linear motion में हमारे पास mass या inertia M होता है और angular momentum में हमारे पास inertia moment of inertia होता है linear motion में हमारे पास momentum P होता है linear momentum और angular motion में हमारे पास momentum L होता है angular momentum बचो इस equation का अगर हम time derivative ले लें तो यह हमारे पास बन जाएगा DL over DT is equal to D over DT of I omega बचो आई जो है इसको हम ये constant है इसको हम बाहर लिख लेते हैं ठीक है जी हमारे पास आ गया d omega over dt और यहां पे क्या आ गया d l over dt बचो ये d omega over dt क्या है rate of change of angular velocity तो rate of change of angular velocity बचो किसके बराबर होता है ये बराबर होता है angular angular acceleration के rate of change of angular velocity is equal to angular acceleration और यह है rate of change of linear momentum ये पीछे हमने प्रूव किया है rate of change of linear momentum जो है ये बराबर होता है टॉर्क के तो बच्चो ये हमारे पास आ गया जी newton second law for a rigid body यानि कि angular motion में अगर आप newton second law लिखेंगे किसी rigid body के लिए तो उसकी ये शकल होगी तो ये हमारे पास torque, angular acceleration और moment of inertia के तरमयान एक नया relation बन गया t is equal to i alpha बच्चो दोबारा से फिर मैं आपको बता रहा हूँ कि ये दोनों relation उस वक्त valid होंगे जब आपका origin fix होगा जब आपका origin fix होगा और आपका जो frame of reference है वो inertial frame of reference होगा तो इसके साथ ही ये lecture हमारा complete हुआ अगर कोई बात आपको समझ नहीं आई तो आप कमेंट करके ज कीजिए थेंक यू अलाफेज